ये है आज की आधुनिक आयोध्या तो चलिया इसे गहराई से जानने की शुरुवात करते हैं राम मंदिर से 7 किलोमेटर की दूरी पर 14 विखा जमीन पर 219 करोण की लागत से लखनौू हाईवे पर नया बसड़ा बन करते यार है रिल्वे स्टेशन मंदिर से 1 किलोमेटर की दूरी पर 240 करोण रूपए में नया रिल्वे स्टेशन डिजाइन किया गया है भविश में आयोध्या से दिल्ली, मुंबई, चिन्नी, बेंगलोर, पुने, कोलकता, नागपूर, लखनौ और जमूजिसर शेहरों के लिए विशेश रेल गाडियां चलाई जाएंगी 1450 करोण रूपए में लबख 1300 वीखे में फैला हुआ परियागराज हाईवे पर नाके के पास बनाया गया है नया एयरपोर्ट यहां से राम मंदिर की दूरी इससे 12 किलोमेटर है, भविश में कई बड़े महानगरों के लिए सीधे उड़ाने उपलत हो घागरा जलमार अगर आपके पास अपनी खुद की मोटर बोट है तो छपरा से घागरा यानी सरीव नदी की सहर करते हुए लबख 300 किलोमेटर नदी में चल कर भी आयोध्या पहुंच सकते हैं भविश में इस रूट के लिए भी मोटर बोट से लाए जाने का प्रस्ता होए राम मंदिर अयोध्या के राम मंदिर की कुल कीमत हैं 800 करोण पूरी तरह बन जाने के बाद अयोध्या का मुख्य आकरशन होगा राजस्तान के मशूर मकराना के पत्थरों से अकार लेते इस मंदिर की अनुवानित उम्र होगी लबबग एक हजार साथ 22 जनूरी को पहली मंचल का उत्खाटन होगा जिसमें राम की बाल्यावस्ता की मूर्ती रखी जाएगी बागी की दो मंचलों का कारे चलता रहेगा खजराहों के मंदिरों की नागर शेली के अधार पर इसे तराशा जा रहा है मंदिर का कुल शेदरफल 156 एकड़ या 200 क्यों बीगा है हनुमान गड़ी राम मंदिर से लगबख 800 मीटर की दोरी पर इस्तित है हनुमान गड़ी मंदिर के आवासी ये परिसर को मिला कर ये लगबख 52 बीगे में फैला हुआ है मंदिर की 36 सीड़ीयां चलकर हनुमान जी के दरशन के बाद ही राम मंदिर में जाने का विधान है ये मंदिर आयोध्या शेहर के ठीक बीच में एक उचे टिले पर बना है शेहर की तरफ आने वाले आक्रमण कारियों के आने की सूचना यहीं से प्राप्त करके आयोध्या के राजा तक भेजी जाती थी इतिहासकारों के अनुसार जितनी बार भी आयोध्या पर आक्रमन हुआ उतनी बार इस मंदिर को भी विध्वन से जेलना पड़ा हलाकि सन्यासियों ने हर बार इस मंदिर को फिर से खड़ा किया आज ये मंदिर रामनन संपरदा है और निर्वाणी अखाड़े के आधीन है राम की पेड़ी अयोध्या को सर्यू नदी की भेंकर बार से बचाने के लिए इस बांध का निर्मान किया गया था जिस पर शर्धालों के सनान के लिए कई खाड बना दिये गए थे इतिहासकरों के अनुसार जितनी बार भी बांध तूटता था सर्यू का पानी अयोध्या की गलियों में घुसाया करता था इसी बार से बचने के लिए पूरे अयोध्या में जगा जगा पर उचे टीले बनाए गए थे जिसे राम टिला, हनुवान टिला, लक्षमा टिला आज ये बांध अयोध्या का मुख्य परियाटन अस्तल बन चुका है हर दी पावली पर यहां लाख मों दिये जलाकर रामायल की उस घटना को उत्सों के रूप में मनाया जाता है जब श्री राम अयोध्या वापस लोटे थे अयोध्या के कई बार उजडने के पीछे एक कारण इस नदी को भी माना जाता है हलाकि इसी नदी की वज़द से यहां पर गन्नी की खेती बड़े अस्तरपर की जाती है लदा मंगेश का चौरहा नया घाट और बस स्टेंड के पास ही अयोध्या का मुख्य चौरह च्छे दसमलो साथ करण रूपए में बनकर तैयार हुआ है पद्व श्री से सम्मारित राम सुथार जी ने दो मा के कठिन परिश्रम के बाद इस 40 पिट लंबी वीना को आकार दिया चौदा टनकीस वीना को लटा जी के इस मिर्थ चिन्ह के रूप में यहां पर लगाया गया है इसलिए इसका नाम नया घाट चौरह से बदल कर लटा मंगिश का चौरहा कर दिया गया है धर्मपत नया घाट से कुछ पहले सड़क के दोनों तरफ 30 पिट उंचे 40 सूर्यस्तंब लगाये गये हैं जिसे धर्मपत का नाम दिया गया है जो श्रीराम के राजकुल सूर्यवंश का परतीख है दशरत समाधियस्तल नया बस अड़े के बगल से एक पतली रोड कचार से आगे बढ़ते हुए लगबग 12 किलिमेटर दूर ले आती है दशरत समाधियस्तल जो विलहर घाट पर मौझूद है जिसके बारे में मानिता है कि यहां पर राज़ा दशरत का दाह संसकार हुआ था राम अंदिर के साथ इस जगां को भी परेटर नस्थल के रोप में विक्सित किया जाने की योजना पर कारिज चल रहा है भरत कुल आयोध्या से 15 किलिमेटर दूर है नंदिक राम यहां मौझूद तालाब को भरत कुंड कहते हैं मानिता है किसी जगां से भरत ने पूरे अयोध्या का राजकारिया संचालित किया था परेटकों के लिए इस अस्थान को भी विक्सित किया जाएगा गुप्तार घाट राम की बेड़ी से सर्यों नदिके गिनारी चलते वए 10 किलिमेटर दूर इस्तित है गुप्तार घाट यह कैंट एरिया में पड़ता है इस जगां को श्री राम के जल समार्द के रूप में महात हो दिया जाता है इसके लावा आयोध्या नगर में हर गली में कई विशेश मंदिर है जिनके अपनी मानियताएं हैं, कथाएं हैं, विशेश ताएं हैं पूरी तरह से विक्सित हो जाने के बाद नई आयोध्या को पूरी तरह से जानने के लिए इसका आनंद लेने के लिए कम से कम तीन दिनों तक यहां रुकने की आउशकता है देश विदेश से जाए तर प्रेटक भारत आते हैं उत्तर पुद्रिश में आगरी का ताजमाल देखने और प्राचीन नगरकाशी और सारनाथ घुमने प्रशनी यह है कि आयोध्या घुमने और श्री राम का मंदिर देखने के लिए भला विदेशी क्यों आएंगे और इसका कारण है भारत में लिखे गई रामकथा की सबसे पहली और प्राचीन पुस्थक रामायाण भारत में रामायाण के लावा कंबोडिया में रीम केर, थाइलेंड में रामकियन जो की वहां की राष्टी यह पुस्थक है इंडोनेशिया में ककनिक, नेपाल में भानुभक्त रामायाण जैसे पुस्तकों में बालमीक की रामकथा से प्रणा लेकर इसे अपने अपने देश की संस्कृत के हिसाब से फिर से लिखा गया है पातरों के नाम कुछ नहीं खटनाओं के अलवा मूल रामकथा सभी में एक जैसी है इसके लाव भारत में ही रामकुथा को लेकर संस्कृत में साथ संस्क्रण, हिंदी में तीन संस्क्रण, गुजराती में 47, ओडिया में 14, तेलगू में 5, कन्नड में 4 और अन्य भाशाओं में लबक 17 संस्क्रण मौझूद है। एड़वर अल्खरर, अल्फ, हिल्टी बीटेल, पाउलर रुचमैन, आप्रे मिनन, रमेश मिनन, राधा विश्वनाद, सांदन गुप्ता, मिनाक्षी जैन, लाला सीधराम, स्वामी ग्याना नंद सरसोती जैसे कई लोगों ने समय समय पर रामकथा को लेकर गहन फ्रोथ किय और इसमें छिपे हुए मूल कथा के साथ ही, इसके दिहास को समझने का प्रयास भी गिया। अपनी समपनिता के काराण जिसने समय समय पर बाहरी आक्रमन कारियों का भी सामना किया। इसका कोई परमाण नहीं है। आयोध्या को फिर से खोज कर उसे इस्थापित करने में बार बार राजा विक्रमादित का नाम आता है। लेकिन विक्रमादित एक उपाद है जिसे कई राजाओं को दिया गया था। तो ये कहना मुश्किल है कि किस कालखंड के कौन से राजा ने एक कारिक किया। कुछ विशे शग्यों का मत है कि ये काम उज्जेन के राजा विक्रमादित ने किया होगा। दंदवन्ष, मौर्यवन्ष, सुंगवन्ष, गुप्तवन्ष, आद के सामराज में भी आयोध्या का वर्डन पराप्त होता है। सबसे वड़ा विद्धन सुवा 1527 के असपास बाबर के कारिकाल में जब राम मंदिर को धुस्त कर बाबरी मस्जद अस्थापित की गई। सन 1722 में बंगाल के नवाब अलिय वर्डी खान ने व्यापार के नजरिये से राम मंदिर से कुछ किलोमेटर के दूरी पर एक नयाज शहर बसाने की शुरुआत की। 1730 में आवद के पहले नवाब सादत अली खान ने इसका नाम करण किया फैजबाद। इन्हें के उत्राइदिकारी सुजाओ दौला ने इसे आवद के राजधानी बनाई। 1775 में आवद के चौथे नवाब असबुत दौला ने फैजबाद के जगान लखनो को आवद के राजधानी पोशिब की। रामायर अहंकार का पृतिक और श्री राम विरंबरता के सूच है। सत्ता में आने के बाद हर व्यक्ति को ये बात हमेशा ध्यान में रखनी चाहिए। सिर्फ रंग रोगन और पत्था लगवानी से रामराज ये नहीं आएगा बलकि जिस दिन स्कूल, अस्पताल और सरकारी संस्थानों से ब्रश्चाचार खत्म होगा लोहों का मुफ्त, इलाज और अपनी भाशा में उच्छ सिक्षा उपलब्ध होगी। उस दिन भारत उस पायदान पर खड़ा होगा जहां कभी हम पुआ करते थे। रामायण अंकार पर विरम्रता की विजए है।